नमस्कार दोरण दस प्रक्रण बार विद्धूत मा भाग चार नी अंदर हो सुनिल जादव आपनो स्वागत करो छो आपने अगावना भाग एक ब्याने त्रण नी अंदर विद्धूत ने लगता विविज्य मुद्धा होता तेनी चर्चा करी भाग एक नी अंदर आपने सव प्रतम जे चर्चा करी अती ते विद्धूत प्रवा आने विद्धूत सिति मानना तफावतनी वाद करी भाग 2 नी अंदर आपने उम्ना नियम नी चर्चा करी अने तेने लगता दाखलावनी चर्चा करी भाग 3 नी अंदर आपने सीरीज औने पैरलल कनेक्शन एटले के श्रेनी जोडाण अने समांता जोडाण नी वातो करी हवे आ भागनी अंदर आपने विद्धूत प्रवानी तापी अरसर और विद्धूत पावर विशे नी चर्चा करेशू तो आ भागनी अंदर सवती पहला तो आपने कही है कि आपने एक वाद जानिये छे के कोश अथवात तो बैटरी ए विद्धूत नू प्राप्ती स्थान छे हवे त्यां थी विद्धूत आपने मड़े छे औने जारे आपने सरकीट ने कनेक करिये छे त्यारे इलेक्ट्रोन ने जे सप्लाई एटले के इलेक्ट्रोन ने वेवा माटे नी जे गती आपे छे ते कोण आपे छे तो आपने जानिये छे के ते उर्जा बैटरी माथी मड परणतु तेनू एक स्वरूप माथी बिजा स्वरूप मा रूपान तरण करी शकाए छे तो हवे जयारे आपने कुईपण उपकरणने उर्जा नी जे प्राप्ति स्थान चे एटले के बैटरी छे अथवा तेनू सोर्ज जे चे नी सथे जोडिये त्यारे तेमा थी जे उर् की नो भाग जे छे उर्जा नो ते उष्मा रूपे नाश पामे छे जेमके आपने पंखानी वाद करे तो अमुक जे भाग छे उर्जा नो एटले के विद्धूत नो ते पंखाने फरावा माटे तेनी गती माटे उप्योगी थशे जयारे अमुक भाग जे छे ते उष्मा उड़जा रूपे वियाई पामे छे जमके आपड़े पंखाने हाथ लगावे शो तो ये आपणने गरम लाक्षे तो अहीं आगड आ सेशन नी अंदर आपने विद्धूत प्रवानी तापी अशर विशेनी चर्चा करवा जैरेया छे तो जोई आपने के तापी असर शू छ विद्धूत प्रवानी तापी अशर धारोके अवरोध आर माथी विद्धूत प्रवा आई पसार थाई छे आपने अवरोध अवरोध एटले के आपने ग्याजेट अथवात आपने उपकराण कहिए तेने अवरोध तरीक आपने उड़के छे तो ते माथी विद्धूत 2 छेडा वच्चे विद्दूद्सितिमान नो तफवत V ⁦, हवे R मत्ही 1 विद्दूद प्रवा आयी छे अने विद्दूद्सितिमाननो तफवत V ⁦ धारोके T समयमा अपने ये अगडर समय फिक्स कर दीतो छे कि T जेटला समयमा Q विद्दूद बार पसार थायाँ छे वी विद्धुत सितिमानना तफावत हेटर क्यू विद्धुत पार ने गती करावा माटे थतु कारिय वी क्यू छे। तो पावर बराबर v गुनिया क्यू ना चेद मा टी। जे आपनों भाग एक हतो तेनी अंदर जोई हो के विद्धूत जे आपने वाद करी हती के विद्धूत प्रवा I विद्धूत प्रवा I सूँ छे तो विद्धूत प्रवा I बराबर क्यूना छेद मा T तो अहीं आगड क्यूना छेद मा टी नी जग्या आपने विद्धुत्प्रवा मुकिये तो बिजा अर्थमा कई है तो P बराबर V गुणिया आए अथवा P बराबर V गुणिया क्यूना छेद मा टी अथवा T समय मा परिपतने पुरी पड़ाती उर्जा P गुणिया टी एटले के जो P गुणिया टी होई तो आ P नी किम्मत आपने जानिये चे P एटले शूत आपने जोयू के P बराबर V आई तो आ किम्मत P नी जग्या जो हूं मुकिश तो ए थशे V गुणिया आई अने आ T अलग थी छे माटे T समय मा परिपतने पुरी पड़ाती उर्जा P गुणिया T अथवा बिजाशब्दों मा कहिए तो V गुणिया I गुणिया T थाई प्राप्ति स्थान द्वारा खर्चाती आ उर्जाने उर्जानों शू थतु होशे तो आजे उर्जा वदारानी जे वप्राय चे आ उर्जानों शू थतु होए तो आ उर्जा आवरोदक्मा उष्मा रुपे विखेरन पामे चे इटले के उश्मा उर्जाना स्वरूप माय रूपान तरित थाई छे तेथी स्थीर प्रवाहा आई माटे टी समयमा उत्पन थती उश्मा जे आपने कहिशू H उश्मा उर्जान आपने कहिए H तो H बराबर V गुणिया I गुणिया T तो आपने आपने शुत्र थसे स्थीर प्रवाहा आई माटे टी समयमा उत्पन थती उर्जा त्वाजेन आपने उश्मा कहिए H बराबर V गुणिया I गुणिया T विद्धूत प्रवानी तापी असर माटेज आपने जोई रहा छे ओमनो नियम जो लागू पाड़ी है तो आपने सु मड़से आपने जे अगाउन आजे सुत्र जोई हो के H बराबर V गुणिया I गुणिया T अवे विद्धूत आपने जे सुत्र बणिया छे तेमा आपनने ख्याल छे के V नी किम्मत सु थाई ओमना नियम प्रमाणे V बराबर I गुणिया R तो ए प्रमाणे जोई है तो H नी किम्मत सु थाशे H बराबर आ V नी जग्या हो किम्मत मुको छो I गुणिया R तो अहीं IR गुणिया आई, एटले I गुणिया आई बन्ने गुणाई जसे तो ये थासे I नो वर्ग गुणिया आर अने आ टी तो छेज एटले के वी नी जग्याए IR मुकता आ किम्मत थशे H बराबर I वर्ग गुणिया आर गुणिया टी आजे छे H बराबर I वर्ग आर गुणिया टी आने जूलनो तापिया नियम कहे छे आ सुचे आ सुत्र जे छे जूलना तापिया नियम नो सुत्र छे H बराबर I स्क्वेर गोणिया T गोणिया R एटले के H बराबर I नो वर्ग R गोणिया T आ नियम पड़ती स्पस्ट छे के अवरोध मा उत्पन्न थती उष्मा आजे H छू छे तो H ए उष्मा उर्जा छे तो आजे उष्मा उर्जा आवरोध मा उत्पन्न थाई छे अवरोद तो अवरोदना संप्रमाण मा अने T एटले के समय तो ए समय ना संप्रमाण मा रहेली छे तो आ त्रोण वस्तुस पश्ट थाई छे के अवरोद मा उत्पन्न थती उष्मा उर्जा एच ए आपेला अवरोद मा थी पसार थता विद्धूत प्रवाहना वर्गना संप प्रमाण माँ छे एटले के आपेल अवरोध माथी पसार तती आ उश्मा उर्जा एचनी की मत ए विद्धूत प्रवाह आईना वर्गना संप्रमाण माँ छे आ उप्रांत ह बराबर आरपन छे एटले के आपेल विद्धूत प्रवाह माटे अवरोधोना संप्रमाण माँ छे अवरोधो नहीं कहिए पड़ान तो आपने इकज अवरोध होई तो ये अवरोध कहिए इटले कि H चले छे R आपेल विद्दूत प्रवा माटे अवरोधना संप्रमाण मा होई छे अने T ना पन संप्रमाण माझे T इटले समय एटले के अवरोध माथी जेटला समय माट्टे प्रवा पसार थाई ते समय ना सम्प्रमाण मा होई छे एटले के H नी किम मत ए I ना वर्ग ना सम्प्रमाण मा I ना वर्ग एटले के विद्धूत प्रवा ना वर्ग ना सम्प्रमाण मा R एटले के अवरोधना संप्रमाण मा अने T एटले के केटला समय माटे विद्धूत पसार थाई छे विद्धूत प्रवा पसार थाई छे तेना संप्रमाण मा होई छे हवे आ सुत्रने लगता दाखला नहीं अपने वाद करिये एक विद्धूत इस्त्री महत्तम दर्थी गरम थाई छे त्यारे 840 वोट वोट सु छे तो ये पावर नो SI एकम छे तो 840 वोट ना दर्थी उर्जाव आपरे छे अने लगुत्तम दर्थी गरम थाई छे इटले जारे महत्तम दर्थी गरम थाई छे त्यारे किटली तो 840 वोट ना दर्थी उर्जाव आपरे अने लगुत्तम दर्थी गरम थाई छे त्यारे 370 वोट ना दर्थी उर्जाव आपरे छे महत्तम दर जैर गरम थाई महत्तम दर थी त्यारे 840 V, अने लगुत्तम दर थी गरम थाई त्यारे 374 V, अने आजे वोल्टेज छे, ते आपने फिक्स आपी दीदो छे, जे चे 220 V तो दरेक किस्सामा विद्धूत प्रवाह अने अवरोध केटला हशे ते बे वस्तु आपने गणवानी थशे आपने जानिये छे के इन्पुट पावर एन्ने जे आपने इन्पुट आपिये छे पावर एटले के S3 ने जे पावर मणी रहयो छे ते सुत्रम मुझे P बराबर V गुणिया T छे आपनों सुत्र छे P बराबर V गुणिया T एटले पावर बराबर वोल्टेज गुणिया विद्धूत प्रवा इटले के विद्धूस्तितिमान नो तफावद गुणिया विद्धूत प्रवा आथी विद्धूत प्रवा आई सू थसे तो वी ने आपने पीना नीचल लई जी एटले के आई बराबर पीना छेदमा वी आपनो सुत्र थायो जारे महत्तम दर्थी इस्त्री गरम थाये छे त्यारे आई नी किम्मत आपने जानी है तो आई बराबर पीना छेदमा वी अब यहीं आगड आपने पीनी किम्मत मुकी दहिया के जारे महत्तम दर्थी गरम थाये त्यारे किटले पावर वाप रहे छे तो अहीं किदू छै के 840 कोड़ उर्जा वाप रह छै तो यह उर्जा अपने मुग सबत आपने किंमत 840 वोट भाग या वी किकमत अहीं आप यापी छै क्या ब्स 840 वोट भाग्या 220 वोट 00 कट थाई जोसे 84 वाग्या 22 एनने तम्हें गण सो तो ए थसे 3.82 एमपियर तथा विद्धूत इस्त्री नो अवरोध आर बराबर हवे आपणने ख्याल छे कि उमनो नियम नो उपियोग करिये तो आर बराबर शु थाई वी ना छेदमा आई अई अगर वी नी किम्मत आपणे मुखिये जे आपी छे 220 वोल्ट येटला 220 वोल्ट भाग्या आई नी किम्मत आपणे शोधी काडी पावर ना सुत्र नी मदत्ती जे थाई 3.82 एमपियर तो वी बराबर बस सो वीश वोल्ट अने आई बराबर 3.82 एमपियर मुखिये तो किम्मत मड़ से 57.78 ओम ज्यारे नियूनतम दर्थी गरम थाई आ महत्तम दर माटे आपणे अवरोध मापियो जे थाई हो 57.78 ओम अने ज्यारे नियूनतम दर्थी गरम थाई छे त्यारे अवरोध नी किम्मत वदार याश तोद नियुनतम दर्थी करम थाये तो आई बराबर कीटलो पावर वापरे छे तो 300 साइट वोट आज सुत्रम आपड़े किम्मत मुक्य आई बराबर पी ना छेदमा वी तो पीनी किम्मत आपणने आपी छे नियुनतम दर माटे 300 साइट वोट अहीं मुक्की दहिए भाग्या 220 वोल्ट जे वोल्टेज छे तो फिक्स छे माटे 300 साइट भाग्या 220 फरीथी 008 जसे 36 भाग्या 22 बराबर 1.64 एमपियर इटले आ किस्चा मा वप्रा तो विद्दुत प्रवा आई बराबर 1.64 एमपियर थसे हवे विद्दुत इस्त्री नो अवरोध आ किस्चा मा जारे न्यूनतम दर्थी गरम थाई छे त्यारे किटलो थसे तो आर बराबर वी ना चेद मा आई ओमना नियम नो प्योग करिया अहीं किम्मत मुकी है 220 वोल्ट वोल्टेज आपने आपियो छे भाग्या आई जे छे 1.64 तो आपने नो भगाकार करिये तो आपने किम्मत मुर्षे 134.15 वोल्ट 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 दर सेकेंड ए 100 जूल उश्मा उत्पन थाय छे अब रोद ना भच्चे नो विध्दुत सितिमान नो तफावत शोदो হ঵ে অহিং অগর্য়াগ্য়ে কিমতাপিছ তেনাপণ্য়ে নুনদেল आपनी पसे समय केटलो छे, तो t बराबर 1 सेकंड, 4 ओम न अवरोध माँ 10 सेकंड है, एटले, टाइम नी किम्मत अथ्वहातो समय नी किम्मत थसे 1 सेकंड, तो अवरोध ना 22 चेडा वच्येनों विद्धूत सितिमान तफावत शोधो, विद्धूत सितिमान नो तफावत V आपने अहीं आगर शोध्वानो छे H नी किम्मत आपी छे, R नी किम्मत आपी छे, T नी किम्मत आपी छे अने V नी किम्मत आपने शोध्वानी छे, तो आने लगतु सुत्र कईू थशे आपने जानिये छे के छल्लू जे आपना शुत्र जोयू H बराबर I स्क्वेर गुणिया R गुणिया T तो अवरोध माथी पसार्त तो विद्धूत प्रवापनी पसे सुत्र हतु H बराबर I नो वर्ग गुणिया R गुणिया T आपने किम्मच शुद्वानी छे I नी इटले आपने H बराबर I स्क्वेर गुणिया R गुणिया T होई तो I स्क्वेर बराबर सु थसे I नो वर्ग बराबर H भागिया R T H बराबर I नो वर्ग गुणिया R T होई तो R T ने आपने नीचे लेजे तो I नो वर्ग बराबर H भागिया R T थाई अवे ए किम्मत छे I ना वर्ग नी आपने शुँ सुधवानों छे फक्ता ने फक्ता I नी किम्मत सुधवानी छे माट्टे तेनू वर्ग मूढ लेए जो I नो वर्ग मूढ लेए तो बीजी बाजू पन आपने वर्ग मूढ लेए उपडशे तो I बराबर वर्ग मूढ माँ H भागिया R गुणिया T थाशे हवे आ दरेके दरेक किम्मत आपनी पासे हजर छे ह नी किम्मत सौ जूल छे तेने ही आगण मुकी देए सौ जूल भागिया R, R नी किम्मत छे चारों गुणिया T, T नी किम्मत छे एक सेकेंड अब ऐही जो इए तो अपने आने कट करीए तो 100 भागिया चार गुणिया एक एटले आम जो इए तो आपनी पासे थके त्थीस आ किम्मत केटली आवशे तो 100 भागिया चार एटले 25 अवे 25 नू वर्गमोड लईए तो ए आवशे 5 एटले आम जोता आई नी किम्मत थशे 5 एमपियर तेथी विद्धूत सितिमान नो तफावत विद्धूत सितिमान नो तफावत शोधू होई तो आपणी पासे आई नी किम्मत मड़ी गई छे अहीं आपणने आई शोध्वा न थी किदू आ एटले शू तो विद्धूत प्रवा आपणने जो शोध्वा किदू छे ते विद तो आई बराबर पांच अंपियर औने आर बराबर चारों आ बन्ने नो गुणाकार करिये तो पांच योग 20 एटले के वी विद्धुत सितिमान नो तफावत वी बराबर 20 वोल्ट थसे विद्धुत प्रवानी तापी असन ना व्यावारिक उपियोगोनी वाद करिये तो आ उश्मा उर्जा जे उत्पन न थाई छे ते व्यावार मा क्याकिया उपियोग मा आवे छे एवा घणा उपियोगी उपकरणों छे के जेमा आ जे उश्मा उर्जा छे तेने उपियोग म अमुग जग्या इलेक्ट्रिकल ओवन होई छे तो तेमा पण आपणे आउश्मा उर्जान ओपियोग करिये छे ओवन बे प्रकारना होई छे ओवन मा एक तो माइक्रोवेव ओवन होई छे जेमा माइक्रोवेव नी मदत्ती थाई चे परन्तु जे हीटर चे एटला के विद् इसस्त्री आ उप्रांत किटली जेमा आपणे विद्दुद नी मदत्ती पानि के चाखे कोई पंवस्तुने गरम करे शब्रांत विद्दुद बर्णर के जेमा उश्मा उर्जान ओपियोग करी ने रांधी पन शक्किये तो आपदा विद्दुद प्रवानी तापिय असन व्यावारिक उप्योगों थया आ उपरान जो अपने जुई है कि क्या उप्योग मा आवे छे ते तो विद्धुत प्रवानी तापी असाना व्यावारिक उदाहरणों नी अंदर जो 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 तो फ्यूज ए योग्य गलन बिंदु धरावती धातु के मिश्र धातु माथी बनेलों होई छे के जे तार नो टुकडों छे उदाहरण तरीके एल्यूमिनियम कॉपर लोखन लेड वगेरे जेवी धातु परिपतना नियत मुल्य करता वदू प्रवाव हे तो फ्यूज ना तार ना तापमान मा वदारो थाये चे आने फ्यूज नो तार पिगडी जाये चे मित्रों अहीं आगड आपने फ्यूज नी आकरूती जोई है तो fuse मा तमें जानो छो के अहीं आगड जे सिधे सिधो प्रवा आवे चे ते क्या थी आवे चे बार्थी एटले के बार्थी आओ तो सप्लाई अहीं आओ शे अने अहीं ती inlet छे अपना गरमा जे विद्धूत प्रवाज जसे ते अहीं थी जसे जे आरे आ बे छेडाओनी प्रवा जे आपने बांदीशू तो विद्धूत परिपत कंप्लीट थसे आ गर्ना या बहर थी आवथो विद्धूत प्रवा आणे आ गर्नी अन्दर जातों विद्धूत प्रवा जे antतार वड़े जोड़ी शू त्यारे यें कंप्लीट थाए चे अना आब ये वस्चे आपने या तार जोडी ने आने अंदर कनेक करिया छे हवे जेवू तमें कनेक्शन आपसो तो गणीवार एवू थाई छे के कोई कवार जे बहरती विद्धूत नो सप्लाई आवे छे तेमा विद्धूत प्रवा वधारे पड़तो आवी जाए जारे आउ थाए तेने आपने ओवर्लोडिंग कईये छे तो जारे वधारे पड़तो विद्धूत प्रवा अही आगड़ावी जाए अने अही तिये क्या जशे तो गर्नी अंदर अने गर्नी अंदर आपने उपकरणों जोडिया हसे जमाँ टीवी, एर कंडिशनर, फ्रीज जेवा मुट्टी एटले के वधारे किम्मत वड़ा इंश्रूमेंट पणे नी अंदर हसे तो हवे फ्यूस नो कारिया सुचे जयारे आ प्रकारे वधू पड़ती विद्धूत उर्जा अत्वा तो उर्जानू उवर्लोडिंग थाई छे एवा समय अही आगड आजे तार छे ते नीची गलन बिंदू धरावतो होवाने कारणे ते तार गरम थई जशे आन्ने ते मिश्र दातुनो बनेलो आन्ने गलन बिंदू नीचो होवाना कारणे गरम थई तूटी जशे जे वो अही थी ए तूटी जशे एटले बहर थी आवतो विद्दूद सप्लाई अन्ने अंदर जटो विद्दूद सप्लाई वच्चे ब्रेक थशे आन्ने आम थवा थी ओवरलोडिंग करणे टले के वधारे विद्दूद प्रवा जे बहर थी आवी गयो छे ते आपना गरना उपकरणों सुधी जटो नती आन्ने आपना गरना जे उपकरणों छे ते आपना सेफ रह से अथवा ते सुरक्षित रह शे आम विद्दूद मा आपने फ्यूज नो उप्योग सेफटी मेजर थी करिये चे अथवा तो सुरक्षा माटे करिये चे जे थी आपना जे गरना उपकरणों छे जे कुब मोंगा चे तेने आपने उवरलोडिंग थता करण थी बचावी शक्ये आधुनिक जमाना मा फ्यूज नी जगे आपने गणीवार एमसी बी नो उप्योग करिये चे एमसी बी सुच माँ पने उवरलोडिंग थाई तो आस्विज जे उपर हशे ते नीचेनी तरब पड़ी जाई चे तो तेना करणे सु थाशे के विद्दूद आपनों जे आपने गरना जे गैजेट सत्वा उपकरणों छे तेने आपने मोटी हानी थता बच्चावी शक्ये चिये आउपरान जो विद्दूद प्रवानी तापी असानी वाद करिये मित्र हो तो आ खास मारे केवा जेव लागे चे के आपने जे बल्बनों उपियोग करिये चे घर गरम थसे तो ज्यारे तमें विद्दूद प्रवा अंदर थी पसार करो तो ए फिलामेंट गरम थसे आने ए फिलामेंट ज्यारे गरम थाई छे त्यारे तेमा थी उश्मा उर्जा साथे साथे प्रकाश उर्जानू उत्सर्जन थाई छे हवे ए जे फिलामेंट छे एनो वा आपने तेनी अंदर बल्बनी अंदर आ उर्जा सचवायली रहेवी जोई है आ उर्जाने साचवी राखवा माटे बल्बनी अंदर आपने एवा गेस बरिये छे जने आपने इनर्ड गेस अथवा जने आपने जे निश्क्रियवायों कहिए तेवा भरवामा आवे छे जे थी ते अंदरनी उष्मा उर्जा जडवाए ली रहे आम आ उष्मा उर्जानों उपियोग करी ने आपने बल्बने प्रकाशित करी शक्ये छिए अवे आपने आगण जोईए विद्धूत पावर आपना चेप्टर नो अथवा आपना जे प्रक्रण छे तेनो छेल्लो टोपिक छे जे छे विद्धूत पावर अवे विद्धूत पावर छे सू तो तेनी व्याख्याई करवाम माटे तम्हे आरी तेनी व्याख्याई आपी शको के कारिय करवाना दर ने पावर कहे छे कारिय करवानों जे दर छे तेने पावर केवाई ते उर्जाना वप्राश्नो दर पन छे अवे पावर ए बे प्रकार नो दर छे एक तो कारिय करवा नो दर ओर आने उर्जानी व्हाषा मजेर आपplayer वाध करिये के उर्जाना विषाई में वाध करिये तो उर्जाना वप्राष नो दर जरने आपने पावर तरिकने उड़किये विद्धूत परिपतमा वप्राती अथवा विद्धूत उर्जानो दर ते आपे छे विद्धूत परिपतमा वप्राती अथवा विद्धूत उर्जानो दर कोण पुरोपाड़े छे तो आ विद्धूत पावर तेने आपने विद्धूत पावर कहिए चीए व्यक्यापियो इतो सरड व्यक्यापि शको कि कारिय करवानो दर अथवा तो उर्जाना वप्राश्नो दर तेने आपने पावर कहिए चीए माटे पावर पी बराबर सु थशे तो पावर पी बराबर कारिय करवानो दर अथवा तो उर्जाना वप्राश्नो दर तो ए थशे वी गुणिया आई यले विद्धूत स्तितिमाननो तफावत अने विद्धूत प्रवा आई बन्नेना गुणाकार जेटलो थाई चे पावर बराबर V गुणिया आई अत्वा बिजाशब्दों मां कहिए तो जो आपने आ V नी जग्या ए ओमना नियमनों उप्योग करीने किम्मत मूकिये तो किम्मत थसे V बराबर I गुणिया आर बाटे पावर P बराबर I गुणिया आर गुणिया आई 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 बेवखात आऊशे आने बन्यनों गुणा कर था इतो पावर P बराबर I नो वर्ग गुणिया आर थसे आ उप्रांत मानी लोके जो I नी जग्या ए हुँं किम्मत मूकू को नी किम्मत तो I नी किम्मत हुँं ओमना नियम न उप्योक करी मुकू तो I बराबर सू थसे V बराबर I गुणिया आर माटे I बराबर V ना छेद मा आर तो जो अहीं आगळ हुं V ना छेद मा आर मुकू मित्रो तो आपने जानिये के अहीं आगड V छे गुणिया V ना छेदमा R तो V V गुणिया V एटले एथसे V नो वर्ग अने भागिया R तो आ सुत्र ने P बराबर V आई ने भिजिरीते लखवोई तो P बराबर I नो वर्ग R अथवा V नो वर्ग भागिया R तरीके लखी शकाई छे पावर नो एकम वोट छे अवे आजे एकम छे कारिया करवानो दर तेने आपने वोट तरीके दर्शाविया छे अने वोट अने वोल्ट मा गणो फरक छे मित्रो आखास याद रख जो के पावर नो एकम वोट छे जारे विद्धू सिती मानना तफावत नो योनेट वोल्ट छे के जेने आपने वी वड़े दर्शाविये छे आजे बल्ब नी उपर लखेलो होई छे के साइट वोट गणीवार आपने सामन्य जीवन नी अंदर जे लोको फिजिक्स नती जानता ते लोको अत्वातो गणीवार विद्ध्यारतियों भूल मा वोट नी जग्या ए वोल्ट बोलता होई छे के केटला वोल्ट नो बल्ब लावानो छे तो केच साइट वोल्ट अत्वा एसी वोल्ट नो बल्ब पड़न तो मित्रो ए वोल्ट न थी ए वोल्ट छे करण के कारिय करवाना दर ने आपने वोल्ट मा मापी शक्ये जैने आपने पावर कहिये छे तो पावर यह सा एकम वोट छे जने आपने W वड़े दर्शाविये छे नाके वोल्ट V वन वोल्ट ना विद्दूद सितिमान ना तफावत हेटर्ड जो उपकरण माँ एक एमपीर विद्दूद प्रवा वेतो होई तो उपकरण माटे वपरातो पावर एक वोट छे एम कहवाई अवे एहीं आगण मारे एक बराबर एक गुणिया एक करो तो हुआ आरी ते लखेश के एक वोट पावर एटले शू तो एक वोट पावर बराबर एक वोल्ट विद्दूद सितिमान ना तफावत गुणिया एक एमपीर विद्दूद प्रवा एटले हुँ एने लखीश 1 वोल्ट बराबर 1 वोल्ट V नी जग्या हुँ किश 1 वोल्ट आने I नी जग्या है लईश 1 एमपियर बराबर 1 वोल्ट गुणिया एमपियर एटले के 1 वोल्ट नी किम्मत कितली थाई छे तो एक वोल्ट गुणिया एमपियर जेटली थाई छे ज्या सुत्रनी मद अथी मड़े चे मित्रो P बराबर V गुणिया आए पावर एक वोल्ट बराबर एक वोल्ट गुणिया एक एमपियर एटले एक वोल्ट बराबर एक वोल्ट गुणिया एमपियर आजे एकम छे ते वोट आजे आपने की दुखे आजे पावर छे नो एकम छे वोट परन्तु आ बहु नानो एकम छे खूब नानो छे के जेनी अंदर तो तो में गणत्री करो तो घणाब दा वोट वप्राई जता होई आथी वास्तवी क्योवहार मां आपने गणो मोटो एकम कीलो वोट वापर ये छी है सामानेरी ते बल्ब जूओ के ट्यूब लाइट जूओ तो एनी उपर लख्यू हसे के आटला वोट ट्य पर तो आपना गरमा वप्राता जे बदा उपकरणों छे ते गणी बदी उड़ जाव आपरे छे आणिया माटे ते आ नानो यूनिट जे छे एटले के नानो एकम छे तेना मोटा यूनिट मा लेवो होई तो आपने ते सू लईये छे कीलो वोट नो उप्योग करिये छी है हावे आजे कीलो वोट छे कोना जेटलो छे तो आपने ही कही है के एक कीलो वोट बराबर एक हजार वोट आयने सर्खाम नहीं छे मित्रों एक कीलो वोट बराबर एक हजार वोट अथवा बिजा शब्दों मा कही है तो एक कीलो वोट बराबर दसनो त्रोन घात वोट किलो वोट एक किलो वोट नी एंदर हंत एक हजार वोट नो समावेश थाई छे हवे विद्धूत उर्जा एक पावर अने समय नो गुणा कार छे अपना जो यो के P बराबर V गुणिया आई एटले के विद्धुत उर्जा एको नो पावर आने समय नो गुणाकार छे तो तेथी आपने लखी शे के पावर P गुणिया T तेथी विद्धुत उर्जा नो एकाम वोट अवर लखाई छे आपना जो योके P गुणिया T तो ए बन्ने नो गुणाकार करिये तो ए विद्धू तूर्जा मणे चेटले विद्धू तूर्जा है पावर आने समय नो गुणाकार होवा थी फक्त वोट नी जगे आपने शू लखिये वोट एकोनो एकम चे पावर नो परन्तु P गुणिय T करिये तो आपने समय नो एकम पण मुखो पड़े आने SI एकम तो एही नहीं लएशू आपने परन्तु एनो मोटो एकम लएशू कारण के आपने पावर गुणिया समय लएए छे तो एनो मोटो एकम थसे आवर एटले आपने लखिशू के विद्धूत उर्जानो एकम वो आती उर्जाने एक वोट अवर कहे आपने एम समझे क्या वोट अवर छेसू आने एसा एकम सेकंड नी जगिया आवर केम लिदू करण के आपने जयारे अमुक वोट नो बल्ब लएए आने तेने एक कलाक माटे चालू राखिये त्यारे ए आटलो पावर वाप रहे चे तो आपरे एक वोट पावर एक कलाक माटे वप्रा आए एक वोट पावर एक कलाक माटे वप्रा आए तो वप्राती उर्जाने एक वोट अवर कहे चे आमाजू हो तो एक वोट गुनिया एक अवर एटले के एक कलाक माटे एक वोट वप्रा आए तो ते वप्राती उर्जाने एक वोट अवर तरीके उड़किये छिये विद्धूत उर्जानों व्यापारी कत्वा तो अध्योगिक एकम कीलो वोट अवर छे सामाने दित आपड़े वोट अवर ए खुब नानो एकम थयो के एक कल्याग मां केटला वोट वोप राए परनतु आपणा घरमा जे बदा उप करिये तो एक खुब मोटो खुब वधार पावर वापड़ तो होई छे तो एक कंडिशन नी अंदर अथवा तो ए सिचुएशन मां जेरे आपने लेए तो व्यावारी कठवा व्यापारी के अध्योगिक एकम लेवो पड़े आने ते एकम कीलो वोट गुणिया आवर छे ते लेकिलो वोट आवर जेने सामानेरी ते योनेट कहे चे आपने जानिये चे आपनों जे बील आवे चे ते योनेट मा लखाएन मात आवे चे मित्रो तम्हे जो ह्यो हशे कि तामारों लाइट बील जे आपे चे पंछी ओस कोई पन कंपनी होई जी आपनी जी बी छे एटले के गुज्रात इलेक्ट्रसिटी बाड छे अत्वा तो टॉरेंट पावर के कोई पण कम्पनी जी आपने बील आ पेचे ते कोना बेज उपर आ पेचे तो तामें केटलेओ यूनिट वापरे आवा यूनिट शू चे, आपना फगजमा हम थाएक क एक किलो वोट अवर बराबर 1000 वोट गुणिया अवर अवर आपने एसा एकम नथी एटिले कि कलाक ने आपने एसा एकम मा फेर वानों छे अवर आ कलाक ने एसा एकम मा फरावो होई तो एक कलाक मा 6 मिनिट आवए छे उने गुणियां दरेक मिनीट मां 7 सेकेंड आवता होई छे तो आ 1 किलो वोट बराबर 1 थाउजन वोट ते मुकी दिदू आने 1 कलाग मां सेकेंड केटली थशे तो 1 कलाग मां 7 मिनिट गुणिया तेनी साइट सेकेंड एटले के 78 गुणिया साइट बराबर 3600, 6 गुणिया चो एटले 36 और साइट गुणिया साइट माटेना 2 0 लही है तो 3600 सेकेंड एटले आपने आने कनवर्ट करियू 1 किलो वोट बराबर 1000 वोट और एक अवर बराबर किटला लिद हा अपने 9ी गुनिया साइट आपके 3600 सचेकंड हवे आ बन्ने मं आपने गुणाकार करिए तो वनतावजंड गुनिया 3600 आ बन्ने नो गुणाकार करो तो 36 नी उपर किटला मिन्डआ आवे मित रो 12345 आपने सामाने रсте स्टांडेड फर्म मां ज्यारे कोईपण रकम ने लगता होई है तो आपने पॉइंट ने क्या लाविया छे हमेशा एक डिजिट पछी एटले के आ त्रोण पॉइंट पछी तो ए रिते जोई है तो अहीं आगड केटलू थाई वातू छत्रीस नी उपर पांच मींडा एटल पॉइंट छ गुणिया दसनो छ गात एक पॉइंट आमनी बाजवे खसता अहीं आगर एक गात वजच शे अन्य ते थासे त्रोण पॉइंट छ गुणिया दसनो छ गात वोट सेकेंड आ थायो एक किलो वोट अवर अवे आसू छे तो एछे 3.6 गुणिया दसनो छ गात वोट गुणिया सेकेंड एटले एथ हसे जूल एटले के 1 किलो वोट अवर एटले किटला जूल तो आ खास याद रग जो मित्रों के 1 किलो वोट अवर बराबर 3.6 गुणिया दसनो छ गात जूल जेटलो थाय छे अथवा तो 1 किलो वोट अवर बराबर 3.6 गुणिया दसन छगात ओट गुणिया सेकेंड के जने आपने जूल तरीके दर्शाविये ची है अवे आजे पावर छे विद्धूत पावर तेने लगता अमुक दाखला हो जोईए तो आपने आगलो दाखलो जोईए दाखला कुप सरड छे मित्रो एक विद्धूत बल्ब ने 220 वोल्ट ना जनरेटर साथे जोडेल छे जू अमित्रो अहीं आपने शू आपेल छे 220 वोल्ट ना जनरेटर साथे जोडेलो छे एटले आपनी पासे विद्धूत सितिमान नो तफा वज्जेने आपने वोल्टेज कहिये छे ते आपी दिदो छे केटलो छे 220 वोल्ट तेना जनरेटर अवे आ बल्ब माटे आपने एनो पावर गणवानों छे जे माँ विद्धूत सितिमान नो तफावत 220 वोल्ट छे अने विद्धूत प्रवाजे वहे चे चे 0.50 एमपीर तो आ बल्ब नो पावर गणिये तो आपनो पावर नो सुत्र आपने जानिये चे पावर बराबर गूणिया विद्धूत प्रवा एटले कि पबराबर व गूणिया आऑ अवे आमा आपने किम्मत जो मुकी है तो आपने ही जनावेल छे के विद्धूत बल्ब ने 220 वोल्ट ना जनुरेटर साथ जोडेल छे एटले कि आजे 220 वोल्ट छे वोल्टेजनी किम्मत छे जहीं आपेलो छे 0.5 एन्हें आपड़े एक्चुली एंपीयर मां आपियो छे एन्हें आपड़े एक्चुली यहां के बूल थाई लागे छे लखवा मां 0.5 आपियो छे अहीं बूल छे अवे इनों गुणाकार करिये तो आपने अमड़से 110 जूल पर सेकंड एटले एक एटलो थ सेट मड़ी जशा के लखवा मां भूल थाई लागे छे अवे आपड़े आगलो दाखलो जोईए आ दाखलो आपने समझवा जे ओछे के घरनी इंदर आपने जे उर्जावा परिये छे ते केटली उर्जाव अप्राय छे ने के विरीत है तो दाखलो तेर अने आपने आप 400 वोट एशेनी उपर लखेलू होशे आजे वोट छे ए दरेके दरेक उपकरण उपर लखेलू होई छे जमके बल्बनी उपर लख्यों ए साइट वोट नों छे के ऐसी वोट नों छे के 100 वोट नों छे एज प्रमाणे जो तमे ट्यूबलाइट जो सुत आइनी उपर में प माट कलाग प्रती दिवस चलावामा आवे छे माटे उर्जा जो रूपिया त्रोण प्रती किलो वर्ट अवर ना लेखे 30 दिवस चलावामा आवे तो उर्जा माटे केटलो खर्च थाए छे अवे अहीं आगर आपने एम दारी लेए के घरटी अंदर बीजी कोई वस्तु चालती नती सामानेरते आ फक्त फ्रीज माटे गणत्री करवानी छे आपना गरमा आपने जु ये तो गणा मदा उपकरणों चालता होई छे माटे आवी गणत्री शक्य नती परन्तु 400 वोट न ना लेखे एटले के 3 रूपिया प्रती युनिट ना लेखे 30 दिवस चलावा माटे उर्जा केटली खर्चाए छे अने ते केटला रूपिया तमे तेना माटे चुकव शो ते आपने अहीं आगर शोद्वानू छे अवे मित्रो आपने जे अहीं आगर रकम आपी छे ते रकम ने ध्यान थी समझी आने तेना थी आगर वती है के 400 वोट नू रेटिंग दरावतू रफ्रिजरेटर दिवस मा केटला कलाग चाले छे 8 कलाग एक दिवस माट कलाग अवे केटला दिवस नी गणत्री मा लेवाना चे 30 दिवस तो अहीं आगर जुओ 30 दिवस मा रेफ्रिजरेटर द्वारा वपराती कूल उर्जा सिद्धी आपने केटला दिवस मा गणत्री करी 30 दिवस मा तमे अलग अलग पन गणी शको के एक दिवस दिवसमा वपराती उर्जा केटली थशे तो एक दिवसमा वपराती उर्जा एटले के वपरातो पावर P बराबर V गुणिया आए अथवा तो P गुणिया T आपने लखे चे सामाने रिते अने एना प्रमाणे लखो तो 400 वोट गुणिया आट कलाक एटले किलो वोट अवर थ थाई जशे तो एक दिवसमा वपराती उर्जा 400 गुणिया आट आट चोक बत्रिस एटले के 3200 वोट एक दिवसमी ऊर्जा थोशे हवे जो तमारे 30 दिवसमा ते गणतरी करवी होई तो शो करवो पड़ शे मित्रो आपने जानिया चे के तेना 30 दिवसमा लेवा माटे सीद्धी गणत्री बतावी छे 30 दिवस मा रेफ्रीजरेटर द्वारा वप्राती कूल उर्जा 400 गुणिया 8 गुणिया 30 तो आप बदानी गणत्री करो तो ए थसे 6000 वोट अवर आपने जम जोई हो के वोट एक खूब नानो एकम छे तो तेने आपने सेमा कनवर्ट करिये छे मित्रो एने आपने किलो वोट अवर मा कनवर्ट करवो पड़े आने एक किलो वोट अवर बराबर 1000 वोट थाई छे एक किलो वोट बराबर वन थाउजन वोट अने आवर तो यह मत छे इटले के आने आपने हजार वड़े भाग गिये तो एसे मा फेरवाई जसे किलो वोट मा फेरवाशा तो आपने 6000 ने 1000 वड़े भागिये तो 30 जीरो अहीं ती कैंसल थसे आने आपने जवाब मरशे 6000 किलो वोट आवर एटले 30 दिवस मा रेफ्रीजरेटर द्वारा वपराती कूल उर्जा थसे 6000 किलो वोट आवर आम 30 दिवस रेफ्रीजरेटर चलावा माटे वपराती उर्जा नी आपने गणतरी करी के जे छे 6000 किलो वोट आवर आने आपने जे बील चुकावानू छे ते प्रती यूनिट अथवा तो प्रती किलो वोट आवर केटला रूपिया प्रमाणा चुकावानू छे जुओ मित्रों आजे रक्कम अथवा डेटा आपिया चे तेमा जोई है तो रूपिया त्रोण प्रती किलो वोट अवर लेखे आपने चुकावणू करवानू थाई छे तो आपने एने गुणी काड़िया तीस दिवस रेफ्रीजरेटर चलावा माटे वप्राती उर्जानी किम्मत एक तो आ गुणिया दरे क्यों नीट ना त्रोण रूपिया इटले आ बन्ने नो जो आपने गुणा कार करिये तो छन्नू गुणिया त्रोण के जे थसे 288 रूपिया आम तमे एने गणत्री करी शको छो अने आ प्रकानी गणत्री कर शो तो तमने ख्याल आउसे के तमारा गर्णी अंदर दरो के अलग-अलग वस्तु वप्राती होए मानी लो के तमारा गर्णी अंदर पांच वस्तु वप्राय चे आम पांच तो वप्राती ना थी आम वधारज वाप परिया चे पन तो गणी लही है के पांच वस्तु वप्राय चे जे मां ट्यूब लाइट आवी जाए जै माँ fan आवी जाए छे अत्व पन्खो जैने आपने कहिये छे एनी साथे साथे रेफ्रिजरिटर छे टीवी छे तो दरेक उपर तमाई वोल्टेज लख्या हासे ते वोट लख्या हासे एज वोट ने अपने गणतरी करवानी छे को नी साथे तो किटला कलाक तमें वापरो चो एनी साथे गणत्री करो अने एनने किलोवोट अवर मा कन्वट करो अने आपनु जे इलेक्ट्रिसिटि प्रुवाइड करनार जे बौड हसे तेना द्वारा ए गणत्री आपामा आविय शेके प्रती युनित आपड़े किटला रूपियान उप्योग करिया जे तो किटला प्रकरण न करिंग, अपने बिजाशब्दों मा कही है कि आपने पावर बचावोँ छे, उर्जान वियाई थो अटकावोँ छे, तो कया पगला लेवा जोई है तो मित्रो तम्हें जानो छो किया दरेक दरेक वस्तू विद्धूत वापर शे तो तम्हारे आक आडजी लेवानी छे कि तम्हें गरे जाओ अत्वा रूमनी बहार निकडो तो तम्हारे पंखा अत्वा ट्यूब लाइट बंद करी देवी तो तम्हें एटलीज उर्जा बचावी शक्षो आने उर्जा नी बचे ते आपना देशनी एक सेवाज छे बीजी रिते कही है कि आपने सामाने रिते जे ट्यूब लाइट वापर ये चे ट्यूब लाइट लगभग लगभग साइट येटली उर्जा वापर है छे जो आ ट्यूब लाइट नी जग्या है चोक वगर नी ट्यूब लाइट तम्हें अंदर जो वे तो चोक वगर नी ट्यूब लाइट लही है अब ये चोक वगर नी ट्यूब लाइट होई तो येमा तम्हें चोक वगर नी ट्यूब लाइट कि रिते उडखो सामाने रिते लाइट ओची उर्जाव आपरे छे तो ए लगबग 35 नी अंदर उर्जाव आपरे छे आ उपरान तम्हें cfl बल्ब जे छे chloro fluoro fluorescent lamp जेने आपड़े कई एचे cfl बल्ब तो ए वापर शो तो ए अजी ओची उर्जाव आपरे छे एनी उपर तम्हें जो शो तो जे प्रकाश अथवा एनाथी पन ओची उर्जा मा तमने एट लोज प्रकाश आपए छे आज ये फिल्ट टेक्नोलोजी हती अन्ने आवे टेक्नोलोजी एनाथी पन आगड़ वधी गए छे मित्रों एनाथी आगड़ अपने जो एक LED बल्ब आवे छे जे मानी नानी LED ओ खुब ओची उ अच श्टार वाड़ा तमे वापरो तो जम जम स्टार वत्ता जाये तेम तेम एनो जे बील छे उच्छो आव तुझा आव तुझा या उप्रां इन्वर्ट टेक्नोलोजी वाड़ा एसी पन आवी गया छे गड़ाने मगज में एवु थाई चे के इन्वर्ट सेलसियस तापमान मेंटेन कर वाणाँ छे तो ए सरकीट के वर्टे चाल से के बाविस ड़ीघरी तापमानने मेंटेन कर चे और जेव बाविस ड़ीघरी सलसियस तापमान थाई जाए Measure circuit शोट अप ढCHTr sht 1600 वोट तो ए 1600 वोट नी उर्जा continuous वापरवानी चालू राक्षे परन्तु inverter टेकनोलोजी ने AC माँ फरक ए छे कि आ टेकनोलोजी ना जे AC छे अथवा air conditioner छे ते ये टेंप टापमान छे ने maintain करिया पछी automatic एनो जे पावर छे ते ओछो वधारे कर्षे धारों के 1600 वोट उपर व आ टेकनोलोजी ना AC नी मदत थी पण तमें पावर ने बचावी शको छो अथवा आ उपरान तेवा घणा बदा साधनो छे मित्रो एनी तमें माहीती बेडवी शक्षो इंटरनेट अथवा अन्या सोर्स ने तमें विजिट करो जमके इलेक्रिसिटी बॉड नी विजिट कर तमने आवा साधनों विशे माहीती आपसे आने आवा साधनों तमें उपियोग करशो तो तमें खासु एवु लाइट बी लोचु करी शक्षो तमारा गर्नोदो फाइदो छेज छे परन्तु एनी साथे तमें आखा देश माटे अने आखा विश्व माटे उर्जानी बचत करो छो तो ए एक खुब बगत्यानों फाइदो थाशे आने एक प्रकारनी देश सेवाज छे तो मित्रो आपने आ आखा प्रक्रण नी अंदर जेजे मुद्दाव बणिया एनू एक जड़प्ती रिविजन करी लई है तो सव प्रथम आपने बणिया विद्दूत प्रवा आपने विद्दूत प्रवा केविरीते वहे चे तेना विशे बणिया त्यार बाद आपने विद्दूत सितिमानना तफावत नी चर्चा करी त्यार बाद परिपत आने तेमा वप्राती संग्न्यावनी चर्चा करी त्यार बाद आपने उमनो नियम जोयो के जेमा आपने जे बे वस्तो बणी गया हता के जे हती विद्धूत प्रवा अने विद्धूत सितिमान नो तफावत आ बने वच्चे नो सबन दर्शावतो उमनो नियम आपने प्रेक्टिकली जोयो त्यार बाद वी बराबर आई आरके जे उमना नियम नो सुत्रव चे तेने लगता दाखलाओ जोया त्यार बाद आपने अवरोधक्ता नी चर्चा करी औने त्यार बाद ना एपिसोड नी अंदर आपने जे जोडानों छे तेना बे प्रकार ना जोडानों श्रेनी जोडान आने समांतर जोडान विशेनी चर्चा करी आने आपने जो यो के समांतर जोडान श्रेणी जोडान नी कमपेरिजन मा खूप सारू छे आने एज आपने घर नी अंदर लगावे चे जो श्रेणी जोडान होई आने एक स्रेणी जोडान मा आपणे दिवाडी ना जे लाइटिंग करी हो एक कोई फंक्षन मा लाइटिंग करी हो एक बल्ब उड़ी गयो एक तो वायर मेंने खुब तकलिप करवी पड़े बद्धाज बल्ब चेक करवा अपड़े कि कयो बल्ब उड़ियो हशे ले श्रेणी जोडान नी कंपेरिजन मा समांत्र जोडान खुबज फाइदा करक्छे आने आपना गर्मा समांत्र जोडान जोईचे त्यार बाद आपने जे चर्चा करी ते विद्धूत नी तापी यह विशेनी चर्चा करी अने तेना सुत्रो मेड़िया तेने लगता दाखला हो जोया अने छेवट मा आपने पावर विशेनी चर्चा करी अने पावर केवी रिते गणमा मा आवेच आपना गर्मा किटलो पावर हो प्राय ते कही रिते गणी शकाई तेनी पन आपने लास्ट तमें खुब सरड ताथी परिक्षा मां पन लखी शक्षो, कोई पन व्याक्या गोक्षो नहीं, अने सरड ताथी आजे में तमने टिप्स आपी छे, टिप्स नो उप्योग करी न तमें वाच्षो, तो तमें सरड ताथी आ चेप्टर मां सारा मां सारो स्कोर करी सक्षो, तो म अपने मोटा सागरतर प्रायान करवानुछे। अगरूछे। दिरजनी कसोटी। जह ज्य मनुष्य वोई शके। जह मनुष्य मान दार्या न होई। आवनारादी उसोनी ताखात न होई। यह मनुष्य तरीके न सफट जाए। आपने सफट बनूछे। तो आकास तो बर्षेगा आज कल या पर्षों या फिर बर्षों के बाद भी होना चाहिए। मिट्टी से भी प्यार होना चाहिए। आप प्रेम, याद राखो के आपने जीवन प्रत्यनों प्रेम, समाज प्रत्यनों प्रेम, राष्र प्रत्यनों प्रेम, परिवार प्रत्यनों प्रेम, आपना पूताना प्रत्यनों प्रेम, आप प्रेम अपने काम आउशे, अनामा तम एकला न थी, तमारी साथे लाखो नी स संक्या माच विद्यार्थी हूँ, बदानी एक सरकी समस्या आचे, कुछ लम्हे, कुछ यादें, ये कहानी मेरी भी और तेरी भी, छूलो उचा आसमा, ये उडान मेरी भी, तेरी भी, तो आ गनान प्राप्ती करवानी चे, आ पहलो पढ़ाऊ चे, पहला ही पढ़ाऊ माँ ज इसो मां मारा सव नी, आप सव ने खूब खूब सुबेच चाओ चे, आगे बढ़ो, हस्ता रहो, जिंदगी मां go ahead, आगे बढ़ो